इस प्रकार से भटियारी का पुत्र इंद्रमन, जो अपने सामने साक्षात मौत को देख रहा था, वह इस तरह के ख्याल परदेसी राजा विक्रमादित्य के सामने व्यक्त करता है और सोचता है कि आज तो मुझे बलि पर चढ़ना है ही। मां से कहता है कि मां, आज मैं अच्छी अच्छी चीजें पकवान खाऊंगा। इधर तो ये बातें चल रही हैं और उधर उसका इंतजार हो रहा है दरबार में। श्यामधाम राजा, जिसकी पुत्री थी रतन कौर, वो दरबारियों से कहता है कि क्या बात है, शाम हो गई और भटियारी का पुत्र इंद्रमन नहीं आया। हो सकता है उसके मन में कुछ हलचल हो। जाओ तुरंत चार सिपाहियों को भेजो और उसको बुला करके फौरन लाओ। और राजा श्यामधाम क्या कहता है दरबारियों से, भटियारी ने बुलवा लो दरबार में भाई, कहना हो सो कह लेगी सरकार में भाई। भटियारी ने बुलवा लो दरबार में भाई, कहना हो सो कह लेगी सरकार
में भाई।
सारी दुनिया पड़ सो लेगी, हाँ आन के दुख अपना रो लेगी,
आन के दुख अपना रो लेगी।
भला रांड न पुती हो लेगी रे, रांड न पुती हो लेगी घड़ी चार में भाई।
कहना हो सो कह लेगी सरकार में भाई। भटियारी ने बुलवा लो दरबार में भाई, कहना हो सो कह लेगी सरकार में भाई।
मामला तौर तरह छिड़ रहा सै, पासा कर्मा का अड़ रहा सै,
पासा कर्मा का अड़ रहा सै,
भला किले का रुका पड़ रहा सै, किले का रुका
पड़ रहा सै
संसार में भाई।
कहना हो सो कहलेगी सरकार में भाई, भटियारी ने बुलवा लो दरबार में भाई। कहना हो सो कहलेगी सरकार में भाई।
ना दुख दर्द अंगे जा जागा, हाँ दुख में सुख कले जा जागा,
दुख में सुख कले जा जागा।
उसका लड़का भेजा जागा,
उसका लड़का भेजा जागा
कारागार में भाई।
कहना हो सो कहलेगी सरकार में भाई, भटियारी ने बुलवा लो दरबार में भाई। कहना हो सो कहलेगी सरकार में भाई।
शेर के के धोरे शाल रह सै, हाँ काग के हंस की चाल रह सै,
काग के हंस की चाल रह सै,
मांगे राम का ख्याल रह सै,
मांगे राम का ख्याल रह सै
प्रचार में भाई।
कहना हो सो कहलेगी सरकार में भाई,
भटियारी ने बुलवा लो दरबार में भाई। कहना हो सो कह लेगी सरकार में भाई।